हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने कहा कि कोविड उन्नीस महामारी के चलते हर क्षेत्र प्रभावित हुआ है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देश की अर्थव्यवस्था को इस महामारी के दुष्प्रभाव से बाहर निकालने के लिए बीस लाख करोड़ रुपए के आत्मनिर्भर पैकेज की घोषणा की थी, जिसे अब बढ़ाकर लगभग चौबीस लाख करोड़ रुपए कर दिया गया है। हम अपनी योजनाएं इस ढंग से बनानी होंगी ताकि इस पैकेज का अधिक से अधिक लाभ उठाया जा सके। हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने शुक्रवार को हरियाणा बजट दो हज़ार इक्कीस से बाईस के मद्देनजर आत्मनिर्भर भारत अभियान की समीक्षा बैठक के दौरान कहा कि हर स्टेट्समैन की इच्छा होती है कि देश कैसे आत्मनिर्भर बने। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देश को आगे बढ़ाने के उद्देश्य से मेक इन इंडिया और आत्मनिर्भर भारत जैसे अभियान शुरू किए हैं। उन्होंने कहा कि हमें रोजगार बढ़ाने, आर्थिक स्थिति मजबूत करने, is of doing business तथा is of living की दिशा में कार्य करना होगा। उन्होंने बैठक में मौजूद विभिन्न विभागों के प्रशासकीय सचिवों को ऐसी स्कीमें तैयार करने के निर्देश दिए जिससे कि आत्मनिर्भर पैकेज का अधिक से अधिक लाभ उठाया जा सके। मुख्यमंत्री ने अधिकारियों को यह सुनिश्चित करने के लिए निर्देश दिए कि हर सिविल अस्पताल में प्राइवेट रूम हो और इनकी संख्या बढ़ाने के साथ साथ इनमें प्रदान की जाने वाली सुविधाओं की गुणवत्ता भी बढ़ाई जाए। इससे लोग प्राइवेट अस्पतालों में न जाकर सरकारी अस्पतालों को प्राथमिकता देंगे। इसके अलावा सभी सिविल अस्पतालों में नागरिकों को आई सी यू की सुविधा भी मुहैया करवाई जानी चाहिए। बैठक के दौरान बताया गया कि किसानों के लिए फार्म गेट इंफ्रास्ट्रक्चर हेतु एक लाख करोड़ के एग्री इंफ्रास्ट्रक्चर फंड में से प्रदेश को तीन हजार नौ सौ करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के तहत तेरह लाख सत्ताईस हजार दो सौ पैंतालीस किसानों के दो हजार नौ सौ अस्सी पॉइंट चौहत्तर करोड़ रुपए के दावों का भुगतान किया गया। इस दौरान मुख्यमंत्री को इस बात से भी अवगत करवाया गया कि ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों में एक लाख पांच सौ नवासी हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर बनाने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है, जिसमें से ऐसे छह सौ तीस सेंटर बनाए जा चुके हैं। इसके अलावा प्रदेश के अंबाला, हिसार, करनाल और यमुनानगर में चार कार्यात्मक जिला जन स्वास्थ्य प्रयोगशालाएं हैं। बैठक में यह भी बताया गया कि अप्रैल से नवंबर दो हज़ार बीस के दौरान पांच लाख तीस हजार पांच सौ पांच मीट्रिक टन गेहूं वितरित किया गया। प्रदेश में एक राष्ट्र एक राशन कार्ड योजना पूरी तरह से लागू की गई है। इस योजना के तहत नवंबर दो हज़ार बीस में प्रदेश में सात सौ चवालीस ट्रांजैक्शन हुए और इस मामले में हरियाणा देश का पहला राज्य बना। चंडीगढ़ से सौरभ शर्मा की रिपोर्ट।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड Subscribe करें। धन्यवाद।
J B D Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lighting.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at J B D Banquets Enterprise.